हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे सोयाबीन की फसल की यदि ग्रोथ बहुत ज़्यादा कम है, यानी जितनी अच्छी से वेजिटेटिव ग्रोथ है बढ़नी चाहिए थी उस हिसाब से प्लांट की हाइट नहीं हुई है, ग्रोथ कम है, तो इसके लिए कौन सा बेस्ट प्लांट ग्रोथ प्रमोटर या फिर बायोस्टिमुलेंट का आपको स्प्रे करना चाहिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, ना कि टॉनिक की भी बात नहीं कर रहे हैं और प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की बात नहीं कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं प्लांट की हाइट को इंक्रीज करने वाला प्लांट ग्रोथ प्रमोटर के बारे में बात करने वाले हैं। यानी कभी-कभी क्या होता है कि लगातार यदि बरसात हो रही है या फिर आपने उतनी अच्छे से बेसल डोज के समय खादों का प्रयोग नहीं किया है या फिर बहुत सारे कारणों के चलते पीलापन की समस्या पर कमज़ोर बढ़वार रह जाती है और कभी-कभी हर एक एक्टिविटी करने के बाद खाद भी अच्छी दी है, दवाई भी स्प्रे की है और बेसल डोज भी अच्छा रखा है, ऑर्गेनिक खादों का प्रयोग भी अच्छा किया है, तो यदि आपकी फसल की ग्रोथ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, पीलापन की शिकायत है, यानी कुल मिलाकर हर एक एक्टिविटी करने के बाद भी, डोरा कुल्पा चलाने के बाद भी यदि बढ़वार उतनी अच्छी नहीं हुई है जितनी अच्छी हो जानी थी और फ्लावरिंग की संख्या भी कहीं-कहीं पर फल फूल की संख्या भी देखने के लिए मिल रही है, तो फूल भी आ गए, बढ़वार भी अच्छी नहीं हुई, तो वे किसान भाई ही केवल यानी कमज़ोर बढ़वार वाले किसान ही इन प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें, बाकी फिजूल के खर्चों में मत पड़ें। यदि आपकी सोयाबीन की फसल अच्छी बढ़वार ले रही, सब कुछ अच्छा है, तो फिर आपको प्लांट ग्रोथ प्रमोटर को तो सपने में भी देखना नहीं चाहिए, यह खर्चों को बढ़ाते हैं। लेकिन जिन इलाकों पर किसान काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं तो उनके लिए हम लेकर के आए हैं बेस्ट कंपनी के प्लांट ग्रोथ प्रमोटर। यदि दोस्तों आप nitrobenzene जो मार्केट में 20% वाला भी आता है, 40% वाला भी आता है, तो ज़्यादातर मार्केट में 20% वाला उपलब्ध आसानी से हो जाता है। हम nitrobenzene की बात कर रहे हैं जिसे Boom Flower के नाम से भी जाना जाता है। कुछ इलाकों पर मिलता भी है और कुछ इलाकों पर नहीं भी मिल पाता है। यदि आपके इलाकों पर मिल रहा है nitrobenzene के साथ यदि आप जिब्रेलिक एसिड को मिला करके स्प्रे करते हैं दोस्तों, तो रिजल्ट आपको बहुत शानदार देखने के लिए मिलेगा। जिब्रेलिक एसिड की मात्रा आपको क्वांटिटी बढ़ाकर स्प्रे नहीं, जो भी डोज है उससे आप 30% कम ही स्प्रे करें। जिब्रेलिक एसिड और आप nitrobenzene को मिलाकर के nitrobenzene 20% वाला जो डोज है 400 से 500 एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करें। और जिब्रेलिक एसिड भी अलग-अलग परसेंटेज वाला आता है, तो किसी भी कंपनी का आप जिब्रेलिक एसिड को ले सकते हैं।
इससे भी चाल बढ़वार बहुत अच्छी देखने के लिए मिलती है, इतनी अच्छी कि नए नए फुटाव आएंगे, नई ब्रांचेस की संख्या देखने के लिए मिलेगी, फसल हरी भरी और काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। यदि यह कॉम्बिनेशन आपके एरिया में नहीं मिल पा रहा है तो Rapigro नाम से प्रोडक्ट आता है, इसका भी आप स्प्रे कर सकते हैं। ये भी बढ़वार के लिए काफ़ी हेल्प और मददगार रहता है सोयाबीन की फसल के लिए। सिजेंटा कंपनी की क्वांटिस आती है, यह एक बायो स्टिमुलेंट है, इसमें ऑर्गेनिक तत्वों की मात्रा भी पाई जाती है। सिजेंटा कंपनी की क्वांटिस ओवरऑल बढ़वार में, फसल को हरी भरी करने में, फल फूल की संख्या बढ़ाने में बहुत अच्छी मदद करती है। 400 ml प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करना चाहिए। पोषक सुपर आती है, साइटोकाइनिन और अन्य एंजाइम्स का इसमें मिश्रण होता है। 250 से 300 ml maximum आप स्प्रे कर सकते हैं और 250 ml को एक एकड़ में स्प्रे करना है 200 लीटर पानी में घोल करके। इसके अलावा दोस्तों ईसबियन, अब है तो ये टॉनिक, इसमें अमीनो एसिड है, लेकिन ईसबियन एक ऐसा प्रोडक्ट है जो टॉनिक होने के बावजूद भी बढ़वार में काफ़ी अच्छी मदद करता है। 250 ml आप स्प्रे कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि बढ़वार थोड़ा कम हुई है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा कम हुई है, तो फिर आप ईसबियन टॉनिक में जा सकते हैं। ये बढ़वार और फूलों की संख्या बढ़ाने में कुछ ज़्यादा ही मदद करती है। सीवीड का भी स्प्रे आप कर सकते हैं, बायोवीटा लिक्विड मार्केट में आती है, तो इसको 300 ml प्रति एकड़ की दर से, 300 से 500 ml प्रति एकड़ की दर से स्प्रे किया जा सकता है। ध्यान रखिए, जिब्रेलिक एसिड का यदि आप स्प्रे कर रहे हैं तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड फंगिसाइड है, टिल्ट फंगिसाइड है, कॉन्टा प्लस है, एलेट फंगिसाइड जैसे प्रोडक्ट के साथ मिला करके स्प्रे नहीं करना चाहिए। बाकी जो हमने प्लांट ग्रोथ अलग अलग कंपनी के जो हमने प्लांट ग्रोथ या फिर बायो स्टिमुलेंट की बात करी, प्रमोटर की बात करी है, पीजीपी की बात करी है, वह किसी भी दवाई के साथ आप मिला करके कीटनाशक हो गई, फंगिसाइड हो गई, एनपीके हो गई, मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। और दवाई मिलाने का जो तरीका यही है कि हर एक दवाई को अलग अलग बाल्टी में घोल करके यदि आप अपनी टंकी पर, ड्रम पर मिलाएंगे तो फिर दवाई फटने की समस्या है या फिर रिजल्ट प्रभाव की जो समस्या वो आने वाली नहीं है। तो इसलिए इन बातों का ध्यान रखें। आपकी सोयाबीन की फसल की बढ़वार रुकी हुई है तो इन प्रोडक्ट्स पर आप जा सकते हैं, किसी भी एक का स्प्रे कर सकते हैं, रिजल्ट अच्छा मिलेगा। स्प्रे शाम टाइम करेंगे तो आपको और भी अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे। स्प्रे करने के बाद कम से कम ढाई घंटे तक बरसात ना हो तो समझ लीजिए आपको रिजल्ट अच्छे मिल गए। सिलिकॉन चिप को मिलाकर ही स्प्रे करना, तो शर्त यह है कि आपको स्प्रे तभी करना है जब बढ़वार कमज़ोर हो और पीलापन की शिकायत अधिक हो और ज़्यादा फुटाव की संख्या भी देखने के लिए नहीं मिल रही है, तब आप इन प्रोडक्ट्स पर जा सकते हैं। यह पीलापन को दूर करेंगे, ग्रोथ जो रुकी हुई है उसको काफ़ी ज़्यादा बूस्टिंग लाने वाले हैं। और nitrobenzene यानी Boom Flower तो और तीव्र गति से यानी बढ़वार में मदद करता है। यह न केवल ग्रोथ को इन्हेंस करने वाले हैं बल्कि हमारी फसल में एक अलग प्रकार की चाल, फल फूल की संख्या और काफ़ी अच्छी रंगत यह प्रोडक्ट आपकी सोयाबीन की फसल में लाने वाले हैं। तो किसी एक को आप स्प्रे कर सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।